नमस्कार, सन्मार्ग लाइव में आपका स्वागत है। सुबह की सुर्खियों के साथ मैं हूं कीर्ति तिवारी और मैं आपको बताऊंगी कि झारखंड के कुछ प्रतिष्ठित अखबारों ने किन किन खबरों को प्रमुखता से उठाया है। सबसे पहले हम बात करेंगे सन्मार्ग दैनिक अखबार की। सन्मार्ग दैनिक अखबार में पहले पन्ने पर रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह की खबर छपी है। रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शिरकत की थी और इस खबर को लगभग सभी अखबारों ने फ्रंट पेज पर ही जगह दी है। सन्मार्ग ने भी इसे पहले पन्ने पर ही जगह दी है। सन्मार्ग ने दिया है मानव संसाधन में भी झारखंड धनी, इस हेडलाइन के साथ इस खबर को उठाया है। तो रांची विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह राष्ट्रपति ने बिरसा सिद्धू कान्हू तिलका मांझी नीलांबर पीताम्बर को मंच से जो है वो याद किया। उन्होंने 11 कुल 11 छात्रों को अपने हाथों से गोल्ड मेडल दिया। रांची विश्वविद्यालय के तैंतीसवें दीक्षांत समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि धरती आबा बिरसा मुंडा और वीर सिद्धू कान्हू तिलका मांझी और नीलांबर पीताम्बर के इस क्षेत्र में आकर संघर्ष और त्याग के उन आदर्शों की बरबस याद की जाती है। इस क्षेत्र की अनेक विभूतियों ने यहाँ का सम्मान जो है वो बढ़ाया है। रामनाथ कोविंद यानी कि राष्ट्रपति के साथ जो है मुख्यमंत्री रघुवर दास, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और शिक्षा मंत्री नीरा यादव भी शामिल थे। उन्होंने कुल 11 टॉपरों को अपने हाथों से स्वर्ण पदक दिया। बौद्धिक प्रगति के बिना राज्य का विकास संभव नहीं, मंच से ये कहा राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने। साथ ही साथ टाटा में मजदूरी की और आज प्रदेश का मुख्य सेवक हूं, ये कहा मुख्यमंत्री रघुवर दास ने। तो रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह की खबर जो है वो सन्मार्ग में पहले पन्ने पर छपी है। वही दूसरे पन्ने का रुख करेंगे। दूसरे पन्ने पर खत्म होने वाला है झाविमो का वनवास, बाबूलाल मरांडी। झाविमो सुप्रीमो बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि झाविमो ने सोशल मीडिया से जुड़े कार्यकर्ताओं के लिए राज्य स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया। बाबूलाल मरांडी के 28 माह के कार्यकाल में हुए विकास कार्यों को जन जन तक पहुंचाने का इसमें संकल्प लिया गया। मोबाइल की रोशनी में सबसे खास बात यह रही कि बाबूलाल मरांडी ने मोबाइल की रोशनी में लोगों को संबोधित किया। उन्होंने उसे बिजली अचानक जब वो भाषण दे रहे थे तभी वहाँ पे बिजली गुल हो गई और मोबाइल की रोशनी में उन्होंने लोगों को संबोधित किया और ये कहा कि झाविमो का वनवास जो है वो अब बहुत जल्द खत्म होने वाला है। अपने विकास कार्यों को बताया अपने भाषण के जरिए और साथ ही साथ कहा कि इस विधानसभा चुनाव में झाविमो जो है वो एक अलग शक्ति प्रदर्शन करेगा और एक अलग पार्टी और पूरे जोश के साथ इस विधानसभा चुनाव में अपने आप को प्रस्तुत करेगा। वहीं भाजपा प्रचार में आगे पर करती है झूठ की राजनीति।
कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह रांची पहुँचे, उनका स्वागत हुआ और उन्होंने भाजपा पर आरोप लगाया। और झारखंड कांग्रेस के प्रभारी आरपीएन सिंह रांची पहुँचते उन्होंने रामेश्वर उरांव के साथ, जो कि प्रदेश अध्यक्ष हैं, बैठक की। बैठक में आलमगीर आलम, विधायक सुखदेव भगत, देवेंद्र सिंह सभी शामिल थे। उन्होंने कहा कि महागठबंधन पर स्टैंड अब तक, आरपीएन सिंह ने कहा कि महागठबंधन पर स्टैंड जो है वो अब तक क्लियर नहीं है। विधानसभा चुनाव बहुत नजदीक है, लेकिन महागठबंधन का रुख जो है वो अब तक साफ नहीं हो पाया है कि कौन सी पार्टी कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी, ये अब तक क्लियर नहीं हुआ है। तो आरपीएन सिंह ने यह भी कहा कि जब तक ये सभी बातें स्पष्ट नहीं हो जाती कि किस पार्टी को कितनी सीट दी जाएगी, तब तक मीडिया से कुछ भी नहीं कहा जाएगा, भ्रामक प्रचार नहीं किए जाएँगे। जब सब कुछ क्लियर हो जाएगा तो मीडिया को बता दिया जाएगा कि कौन सी पार्टी कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी। और उन्होंने ये भी कहा कि अगर प्रचार की बात की जाए तो भाजपा जो है वो प्रचार में सबसे आगे है, लेकिन भाजपा झूठ की राजनीति करती है, ये भी कहा आरपीएन सिंह ने भाजपा पर प्रहार करते हुए। वहीं जेडीयू का प्रतिनिधिमंडल आयुक्त से पहुँच, आयुक्त कार्यालय पहुँचा। उन्होंने चुनाव पदाधिकारी जो चुनाव आयुक्त हैं उनसे मुलाकात की और कहा जेडीयू के प्रतिनिधिमंडल ने कि जेएमएम का जो चुनाव चिन्ह है तीर धनुष, उस पर जो है वो पाबंदी लगाई जाए, क्योंकि तीर धनुष आदिवासियों की आन बान और शान है, कहीं ना कहीं आदिवासियों के इमोशन से जुड़ा है, इसलिए जेएमएम को जो है हमेशा उसके चुनाव चिन्ह का फायदा मिलता है, जो कि उसकी निष्पक्षता पर सवाल खड़े करता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसके चुनाव चिन्ह जो है जेएमएम का तीर धनुष, वो आदिवासियों के सेंटिमेंट से जुड़ा है, उसके इमोशन से जुड़ा है, तो वो जो है जिसका जेएमएम को लाभ मिलता है हमेशा ही, इसलिए उस पर हमेशा के लिए पाबंदी लगनी चाहिए, क्योंकि इस तरह का चुनाव चिन्ह जो है जो कि किसी के इमोशन से जुड़ा हो और किसी को फायदा पहुंचाए, वो उसकी निष्पक्षता पर सवाल खड़े करता है, ये कहा है जेडीयू ने। जेडीयू के प्रदेश अध्यक्ष जो है सालखन मुर्मू, उन्होंने मिला मुलाकात की आयुक्त से और कहा कि हमेशा के लिए चुनाव चिन्ह को जेएमएम के बैन किया जाए, उस पर पाबंदी लगाई जाए। वहीं पद यात्रा कार्यक्रम में शामिल होगी युवा कांग्रेस। रोज करे प्याज के बाजार भाव और भंडारण सीमा का आकलन। खाद्य आपूर्ति मंत्री ने प्याज की कालाबाजारी रोकने के लिए सचिव व अधिकारियों के साथ एक बैठक की। इस खबर को भी दूसरे पन्ने पर ही जगह दी गई है। वहीं रेलवे परिसर में प्लास्टिक बैन, तीसरे पन्ने की खबर सन्मार्ग में। रेलवे परिसर में जो है वो प्लास्टिक अब पूरी तरीके से बैन हो चुका है। मैं आपको ये बता दूँ कि 2 अक्टूबर यानी कि महात्मा गांधी की जयंती के दिन से सिंगल यूज प्लास्टिक जो है उस पर प्रतिबंध लगने वाला है, वो बैन होने वाला है।
तो पाटलिपुत्रा एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन शुरू, ये भी एक खबर है। हटिया से patna चलने वाली पाटलिपुत्रा एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन सोमवार से शुरू कर दिया गया। ट्रेन अपने निर्धारित समय के अनुसार हटिया से खुलेगी और पाटलिपुत्र एक्सप्रेस का परिचालन पिछले दो दिनों से बंद था। patna में भारी बारिश व रेलवे ट्रैक पे पानी आने के कारण उसके परिचालन को बंद किया गया था, लेकिन अब उसे पुनः चालू कर दिया गया है। और रेलवे परिसर में प्लास्टिक जो है वो बैन हो चुका है। वहीं सीसीएल सीएमडी ने मिशन बिल्ड द नेशन का आह्वान किया। तो ये थी सन्मार्ग दैनिक की बात। अब हम दैनिक भास्कर का रुख करेंगे और दैनिक भास्कर में पहले पन्ने पर या देवी सर्वभूतेषु विद्या रूपेणी संस्थिता, रांची विश्वविद्यालय का तैंतीसवां दीक्षांत समारोह की जो खबर है, जिसमें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शिरकत की, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने शिरकत की और मुख्यमंत्री रघुवर दास ने शिरकत की। और राज्य राष्ट्रपति ने खुद 11 छात्रों को अपने हाथों से गोल्ड मेडल प्रदान किया। तो इस खबर को जैसा मैंने बताया कि सभी अखबारों ने पहले पन्ने पर जगह दी है, दैनिक भास्कर ने भी इसे पहले पन्ने पर ही जगह दी है। तो पहली बार आरयू गोल्ड मेडलिस्ट में 80 प्रतिशत छात्राएं, ये एक बहुत ही चौंकाने वाली बात है। अच्छी बात भी है कि बेटियां जो हैं, छात्राएं जो हैं वो आगे आ रही हैं। दीक्षांत समारोह में कुल छप्पन में से 45 गोल्ड मेडल जो हैं वो लड़कियों को ही मिले, सिर्फ 11 गोल्ड मेडल जो हैं वो लड़कों को मिले। तो पहली बार आरयू गोल्ड मेडलिस्ट में 80 प्रतिशत छात्राएं, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा लगता है सभी मेडल जो है वो बेटियां ले जा रही हैं। तो इस खबर को दैनिक भास्कर ने पहले पन्ने पर जगह दी है। साथ ही बारिश की खबर जो है उसे भी दैनिक भास्कर ने पहले पन्ने पर ही जगह दी है। झारखंड में मजबूत मॉनसून, हजारीबाग संथाल में नदी नाले उफान पर, छह की मौत, यूपी Bihar में बारिश से 122 लोगों ने अब तक अपनी जान गंवाई है। 50 साल टिकना था, चार साल चला, जिम्मेदार बोले पानी कम तो हो जांच। यानी कि पुल जो है पाकुड़ के महेशपुर में 50 गांवों का संपर्क टूटा। रांची समेत राज्य भर में जारी बारिश कई जिलों में अब मुश्किल बन गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में औसतन 29.8 मिलीमीटर बारिश हुई है। अगर पाकुड़ की बात की जाए तो पाकुड़ में जो है महेशपुर में बांसलोई नदी पर बना जो पुल है वो बारिश की वजह से बह गया। इस पुल को 50 साल टिकना था, मतलब 50 साल की गारंटी के साथ इस पुल का निर्माण जो है वो किया गया था, लेकिन चार साल ही ये पुल चला और इस बारिश में ये पुल जो है वो बह गया। वहीं शहरवासियों के हित में दो बड़े फैसले, सिनेमाघरों में घर से पानी ले जा सकेंगे और मॉल में बाइक के पाँच रुपए, कार पार्किंग के बीस रुपए। तो ये एक शहरवासियों के हित में ये फैसला लिया गया है। शहर के शॉपिंग मॉल और मल्टीप्लेक्स में गाड़ियों की पार्किंग के लिए मनमाना शुल्क जो है वसूलने पर अब रोक लगा दी गई है। अब हर तीन घंटे के लिए बाइक, स्कूटी वालों को पाँच रुपए और चार पहिया वाहन मालिकों को बीस रुपए ही देने होंगे। यह सहमति सोमवार को डिप्टी मेयर संजीव विजयवर्गीय की मॉल संचालकों के साथ बैठक में जो है वो ली गई। संजीव विजयवर्गीय जो कि डिप्टी मेयर है, उन्होंने मॉल संचालकों के साथ बैठक की और यह निर्णय लिया। सिनेमा घरों में भी अब आप अपने घर से पानी ले जा सकेंगे, क्योंकि पहले सिनेमा घरों में कुछ भी अपने घर से ले जाना बैन था, आप कुछ भी अपने घर से नहीं ले जा सकते थे, लेकिन पानी जो है अब आप ले जा सकेंगे। तो दैनिक भास्कर में पहले पन्ने की ये सभी खबरें। दूसरे पन्ने पर भी आरयू का दीक्षांत समारोह की जो खबर है उसे ही विस्तार से छापा गया है तस्वीरों के साथ। आप देखिए, तस्वीरों के साथ सभी गोल्ड मेडलिस्ट जो छात्र और छात्राएँ हैं उनकी तस्वीरों के साथ इस खबर को छापा गया है दूसरे पन्ने पर दैनिक भास्कर में। और हेडलाइन है, राष्ट्रपति ने कहा छात्र छात्राएँ गाँव में समय बिताएँ ताकि वहां की शिक्षा, पोषण और सफाई के हालात जो हैं उनको जान सके। एक बहुत ही अच्छी बात कि जो शहर के लोग हैं वो गांव के परिवेश से काफ़ी दूर हो जाते हैं, इसीलिए राष्ट्रपति ने कहा कि छात्र छात्राएं जो हैं वो गांव में भी समय बिताएं, गांव के जीवन को भी समझें, क्योंकि शहर वालों का संपर्क जो है वो धीरे-धीरे शहर में रहते रहते गांव से टूट जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गांव की मिट्टी तक को, उसकी संस्कृति तक को समझ नहीं पाते। तो इसलिए उन्होंने कहा है कि छात्र छात्राएं गाँव में समय बिताएं ताकि वहाँ की जो शिक्षा है, वहाँ का जो पोषण है और वहाँ की जो सफाई है, उसके जो हालात हैं उसको जान सके, उसको समझ सके। दूसरे पन्ने पर, वहीं तीसरे पन्ने पर क्राइम की तीन खबरें एक लगातार छपी हैं। गैंगस्टर पर केस, जॉब के नाम पर ठगी करने वाले बरी, ठगों पर होगी कार्रवाई। तीन अलग अलग क्राइम की खबरें। पहली खबर है, अनिल शर्मा जेल से हत्या की बना रहा है योजना, दो जुलाई को बेटे से तैंतालीस व पत्नी से पैंतीस बार की बात। दुमका जेल में बंद रहकर रंगदारी मांगने, टेंडर मैनेज करने और हत्या जैसे गंभीर अपराध की योजना बनाने के मामले में रांची के कुख्यात अनिल शर्मा, यानी अनिल शर्मा जो है वो रांची के कुख्यात अपराधियों में से एक है, क्योंकि जेल में बैठे बैठे ही हत्या की योजना बना रहा है। एक ये खबर हुई। दूसरा, नामजद इंजीनियर को दी डीआरएम ने क्लीन चिट। हटिया स्टेशन पर सीनियर सेक्शन इंजीनियर ऑफिस में कार्यरत इंजीनियर पी सुरीन पर रेलवे में नौकरी दिलाने के आरोप में लोअर बाजार थाने में नामजद प्राथमिकी दर्ज है और डीआरएम नीरज अंबस ने इंजीनियर को क्लीन चिट दे दी है। वहीं तीसरी, एक करोड़ ठगी के आरोपी के दो फ्रीज अकाउंट में एक सौ अड़तीस डॉलर।
ये तीनों ही खबरें क्राइम की। तो ये थी दैनिक भास्कर की बात। प्रभात खबर का रुख करेंगे। प्रभात खबर में भी पहले पन्ने पर रांची यूनिवर्सिटी यानी कि रांची के दीक्षांत समारोह, यूनिवर्सिटी के दीक्षांत समारोह की ही खबर है। युवा जॉब क्रिएटर बने, राज्य व देश का विकास करें, ये कहा है राष्ट्रपति ने। इस हेडलाइन के साथ इस खबर को उठाया गया है। ट्रैफिक जाम से हुई परेशानी पर राष्ट्रपति ने लोगों से जो है वो क्षमा मांगी। राष्ट्रपति ने इस बात के लिए लोगों से मंच से क्षमा भी मांगी कि उनके दौरे के दौरान ट्रैफिक व सुरक्षा को लेकर लोगों को काफ़ी परेशानी होती है। मेरे साथ मजबूरी है, मैं लोगों की इस परेशानी के लिए क्षमा माँगता हूँ। इसी समस्या को लेकर मैं किसी शहर में मूवमेंट नहीं करता, ये कहा है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। वहीं लेक्चरर नियुक्ति घोटाले में उनसठ लोगों पर चार्जशीट, उनहत्तर लोगों पर चार्जशीट, माफ कीजिएगा, दो कार्रवाई, नियम विरुद्ध की गई नियुक्ति व जमीन खरीद मामले में सख्ती। सीआईडी कोऑपरेटिव सोसाइटी 14 एकड़ जमीन का म्यूटेशन आवेदन जो है वो रद्द। यानी सीबीआई ने लेक्चर नियुक्ति घोटाले की जाँच पूरी करने के बाद कुल उनहत्तर लोगों यानी कि जेपीएससी के पाँच अधिकारी, उनसठ परीक्षार्थी और पाँच परीक्षक के खिलाफ आरोप पत्र जो है वो दायर किया है। जिन अधिकारियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया गया है उनमें जेपीएससी के पूर्व अध्यक्ष दिलीप प्रसाद, सदस्य राधा गोविंद नागेश, शांति देवी, गोपाल सिंह और परीक्षा नियंत्रक एलिस उषा रानी सिंह के नाम जो है वो शामिल हैं। यानी जेपीएससी के तत्कालीन अधिकारियों ने पूरी परीक्षा प्रणाली में गड़बड़ कर अपने मनपसंद उनसठ परीक्षार्थियों को सफल घोषित कराया था और इस घोटाले में जो है लेक्चर नियुक्ति घोटाले में उनहत्तर लोगों पर जो चार्जशीट है वो दर्ज की गई है। तो पहले पन्ने की खबर प्रभात खबर में, दूसरे पन्ने का रुख करेंगे। दूसरे पन्ने पर बीमारियों से बच्चे बेहाल, ये फ्रंट इनसाइड की खबर है। बीमारियों से बच्चे बेहाल, भर्ती नहीं ले रहे अस्पताल, यानी बच्चों के अस्पताल में खाली नहीं है एक भी बेड। रिम्स और सदर अस्पताल का ये असर राजधानी में केवल बच्चों के इलाज के लिए कई बड़े और निजी हॉस्पिटल जो हैं वो मौजूद हैं, लेकिन अस्पताल में बेड खाली नहीं है। बड़ी संख्या में अचानक बच्चों के बीमार हो जाने की वजह से यह स्थिति पैदा हुई है। हालात यह है कि परिजनों के काफ़ी आग्रह के बावजूद अस्पताल बच्चों को भर्ती नहीं कर रहा है। बीमार बच्चों को लेकर एक व दूसरे अस्पताल का चक्कर काट रहे हैं परिजन। बेड फुल होने के कारण बच्चों को भर्ती करने से मना कर रहे अस्पताल। अचानक बढ़ी मस्तिष्क ज्वर, निमोनिया व वायरल से पीड़ित बच्चों की संख्या। परेशान मरीजों के लिए रिम्स और सदर अस्पताल जो है वो बने सहारा। फ्रंट इनसाइड की खबर। दूसरे पन्ने की अगर मैं बात करूँ तो दवा कंपनियाँ ही तैयार करती हैं अस्पतालों के मुनाफे का प्लान।
ये खबर छपी है। वास्तविक कीमत से 10 गुना ज़्यादा निर्धारित की जाती है दवाओं की कीमत। ये प्रभात खबर की अपनी एक स्टोरी है दवाओं पर। पहले भी प्रभात खबर ने एक स्टोरी छापी थी कि दवा की जो कीमत है वो अलग-अलग रहती है, यानी कि जो मरीज़ गरीब तबके के हैं, आयुष्मान भारत योजना वाले मरीज़ हैं, उनकी दवा का जो रेट है, जो पैसे हैं, वो कम कीमत की होती है, बिल जो तैयार किए जाते हैं। वहीं जो संपन्न मरीज हैं जिनका इंश्योरेंस है, उनकी दवा का बिल जो है वो बढ़ाकर किया जाता है। इस स्टोरी को प्रभात खबर ने पहले भी छापा था, उसी के जांच पड़ताल की गई और दवा कंपनियां ही तैयार करती हैं अस्पतालों के मुनाफे का प्लान। प्रभात खबर की अपनी एक स्टोरी है। वहीं पांचवें दिन भी Bihar बेहाल, आज भी भारी बारिश की आशंका। तो Bihar में जो है वो बारिश का कहर जो है वो आफत बनकर टूटा है और अब तक वहां लोगों की मुश्किलें इससे कम नहीं हो रही है। इस समस्या का कहीं से कोई समाधान नहीं निकल रहा है। प्रकृति का रुख जो है, बारिश ऐसी कि घर में फंसे रहे डिप्टी सीएम मोदी व पद्मश्री शारदा सिन्हा। तो ऐसी बारिश की पद्मश्री शारदा सिन्हा तक फंसी रही, डिप्टी सीएम फंसे रहे। शारदा सिन्हा को रेस्क्यू कर घर से बाहर निकाला गया। बचाव कर्मी और रेस्क्यू के बाद परिवार के सदस्यों के साथ डिप्टी सीएम सुशील मोदी। तो आप देखिए ये दो तस्वीरें हैं जो बयां कर रही हैं कि बारिश जो है वो Bihar में कहर बनकर टूटी है। आप देखिए ये शारदा सिन्हा, पद्मश्री गायिका शारदा सिन्हा जिन्हें कौन नहीं जानता, वो इस बारिश में फंसी रही अपने घर में, उन्हें रेस्क्यू कर निकाला गया। साथ ही साथ डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी और उनके परिवार को भी निकाला गया बाहर। ये दो तस्वीरें Bihar के हालात को बयां करती हुई। तो ये थी प्रभात खबर की बात। अब दैनिक जागरण का रुख करेंगे। दैनिक जागरण में भी पहले पन्ने पर झारखंड में अपार प्रतिभा नौकरी लेने वाले नहीं देने वाले बने युवा, ये कहा है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रांची यूनिवर्सिटी के तैंतीसवें दीक्षांत समारोह में। इस खबर को फ्रंट पेज पर दैनिक जागरण ने भी उठाया है और उन्होंने कहा कि झारखंड में जो है वो अपार संभावना है, यहाँ के युवा जो हैं वो काफी प्रतिभाशाली हैं, इसलिए वो नौकरी लेने वाले नहीं बल्कि नौकरी देने वाले बने। वहीं Bihar की बाढ़ की खबर को भी पहले पन्ने पर ही दैनिक जागरण ने जगह दी है। Bihar की बाढ़ में 16 लाख लोग फंसे रहे, patna में ग्यारह हजार लोगों को सुरक्षित जो है वो निकाला गया। उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी और शारदा सिन्हा को जो है वो रेस्क्यू कर निकाला गया। वहीं आखिरकार राबड़ी ने ऐश्वर्या को घर में दी एंट्री। ऐश्वर्या राय यानी कि राबड़ी देवी की बड़ी बहू, तेज प्रताप की पत्नी और चंद्रिका राय की सुपुत्री, अनबन की खबरें लगातार आ रही हैं। इन्होंने आरोप लगाया था ऐश्वर्या राय ने राबड़ी देवी और मीसा भारती पर कि उन्हें ससुराल में प्रताड़ित किया जाता है। उसके बाद काफी माथापच्ची के बाद राबड़ी देवी ने देर रात ऐश्वर्या राय को जो है वो घर में एंट्री दी।
दूसरे पन्ने का रुख करेंगे। दूसरे पन्ने पर भाजपा झूठ की राजनीति में सबसे आगे, ये कहा है आरपीएन सिंह ने। प्रदेश कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह रांची पहुंचे तो चुनावी तैयारी की जो है वो आज समीक्षा करेंगे। उन्होंने बैठक की और बैठक में कहा कि भाजपा जो है वो प्रचार में सबसे आगे है, राजनीति में आगे है, लेकिन वो हमेशा ही लोगों में भ्रम फैलाती है और साथ ही साथ झूठ की राजनीति करती है। तो भाजपा पर कहीं ना कहीं निशाना साधा है। वहीं झारखंड को देश में तीसरा स्थान, सिंचाई कूप निर्माण ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जारी की रैंकिंग, यानी कूपों के साथ मध्य प्रदेश पहले पायदान पर है और झारखंड जो है वो तीसरे स्थान पर है। मनरेगा के तहत सिंचाई कूप निर्माण का जो काम है उस मामले में झारखंड को तीसरा स्थान मिला है। दूसरे पन्ने की खबर। तीसरे पन्ने पर आज से पार्किंग शुल्क आधा, 10 मिनट के लिए गाड़ी पार्क करना होगा निशुल्क। अगर आप 10 मिनट के लिए कहीं जा रहे हैं और आप अपनी गाड़ी पार्किंग में लगाते हैं तो वो जो है पूरी तरह से निशुल्क रहेगा, उस, उसके आपको जो पार्किंग चार्ज है वो नहीं देना पड़ेगा। साथ ही साथ पार्किंग शुल्क भी जो है वो आज से आधा हो गया है, यानी जहां दोपहिया वाहन पहले दस रुपए देते थे वो अब पाँच रुपए देंगे और चार पहिया वाहन जहां चालीस रुपए देते थे एक घंटे की पार्किंग के लिए, अब वो बीस रुपए देंगे। वहीं थोक में 500 क्विंटल प्याज का रखेंगे स्टॉक। केंद्र सरकार ने प्याज की भंडारण सीमा जो है वो अब तय कर दी है प्याज के बढ़ते दामों को देखते हुए। तो ये थी जागरण की बात। हिंदुस्तान का रुख करेंगे। हिंदुस्तान में भी पहले पन्ने पर रांची यूनिवर्सिटी की ही खबर छपी है। विश्वविद्यालय सामाजिक जिम्मेदारी भी निभाए, ये कहा है राष्ट्रपति ने। आरयू के नौ टॉपरों को गोल्ड मेडल से नवाजा गया। कुल ग्यारह टॉपर जिसे राष्ट्रपति ने खुद अपने हाथों से जो है वो गोल्ड मेडल दिया। वहीं आज से बीस रुपए में तीन घंटे पार्क कीजिए कार, यानी कि पार्किंग की जो खबर है इस खबर को भी लगभग सभी अखबारों ने जगह दी है। किसी ने पहले पन्ने पर, किसी ने दूसरे, तो किसी ने तीसरे पन्ने पर। यानी पार्किंग शुल्क जो है वो आज से ये नियम लागू हो गया है। आज से पार्किंग शुल्क आधा कर दिया गया है। अगर आप 10 मिनट के लिए कहीं गाड़ी पार्क करते हैं तो आपको निःशुल्क लगेगा, कोई चार्ज नहीं लगेगा। अगर दोपहिया वाहन पार्क करते हैं तो आपको पाँच रुपए देने होंगे। पहले दस रुपए दिए देने पड़ते थे, अब पाँच रुपए देने होंगे। वहीं चार पहिया वाहन के पहले चालीस रुपए देने पड़ते थे एक घंटे की पार्किंग के लिए, अब आपको बीस रुपए देने होंगे और इस नियम को आज से लागू कर दिया गया है। वहीं झारखंड में बाढ़ बारिश ने ग्यारह की जान ली, यानी Bihar की तरह झारखंड में भी बारिश ने जो है वो विकराल रूप धारण कर लिया है। हिंदुस्तान पर पहले पन्ने की खबर। दूसरे पन्ने का रुख करेंगे। दूसरे पन्ने पर हिंदुस्तान में धार्मिक किताबों के साथ भारतीय संविधान भी पढ़ें, ये कहा है रतन। यानी कि सोमवार को एचपीडीसी में राष्ट्रीय ईसाई महासंघ की बैठक में विचार व्यक्त करते प्रभाकर तिर्की। सभी धर्म के लोगों की अपनी धार्मिक किताबों के साथ साथ भारतीय संविधान घरों में रखना चाहिए, उसे पढ़ना चाहिए। हर समस्या का समाधान भारतीय संविधान ही है। यह बातें झारखंड सरकार के ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल के सदस्य रतन तिर्की ने कही हैं कि धार्मिक किताबों के साथ साथ जो है संविधान की किताबें तो ऐसे भी पढ़नी चाहिए। भारतीय संविधान की किताबें जो है अपने संविधान के बारे में जानना, अगर हम हमारे देश में रह रहे हैं तो अपने संविधान के बारे में जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है। इसलिए रतन तिर्की ने कहा है कि संविधान की किताबें अपने घर में रखिए, जिस तरह से आप धार्मिक किताबें पढ़ते हैं उस तरह से संविधान की किताबों को भी तरजीह दीजिए और उसे पढ़िए। तीसरे पन्ने का रुख करेंगे। तीसरे पन्ने पर प्याज के बाद लहसुन भी महंगाई की झाड़ पर, यानी कि प्याज ने अब तक रुलाया है। प्याज के निर्यात पर रोक लगा दी गई है ताकि प्याज की कीमतें जो हैं वो आसमान छू रही हैं, उस पर कुछ लगाम लग सके, लोगों को आसानी से जो है वो प्याज उपलब्ध हो सके, इसलिए प्याज निर्यात पर रोक लगाई गई। लेकिन अब जो है वो लहसुन, यानी कि प्याज के बाद लहसुन भी जो है वो महंगाई की झाड़ पर, यानी कि लहसुन की कीमतें भी जो है अब उसमें भी इजाफा होने वाला है। ये तीसरे पन्ने की खबर हिंदुस्तान में। तो ये थी आज की सुर्खियां। खबरों पर अपनी अपडेट और नजर बनाए रखने के लिए sanmarg लाइव सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।